नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे types of sand used in the construction, मतलब कितने प्रकार की रेत Construction में उपयोग की जाती है। तो दोस्तों, यदि हम नेचर के आधार पर बांटें तो sand को हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला natural sand, जिसमें हमारी riversand, pit sand और ओशन sand और डेजर्ट sand आती है। और दूसरा क्लासिफिकेशन होता है हमारा आर्टिफिशियल sand या manufactured sand, जो कि ऑब्वियसली मशीनों द्वारा बनाई जाती है। हालांकि इसमें भी फर्दर क्लासिफिकेशन होते हैं, जैसे sand का मोटाई के आधार पर क्लासिफिकेशन और जो sand बनाई गई है उसे धोया गया है या नहीं, इसके आधार पर क्लासिफिकेशन। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको उन sand के बारे में ज्यादा जोर देकर बताऊंगा जिन्हें हम Construction में उपयोग करते हैं। बाकी की sand के बारे में हम सिर्फ उतना पढ़ेंगे जितना हमारे लिए जरूरी है। दोस्तों, यदि हम natural sand की बात करें तो जो sand बनी बनाई हमें प्रकृति से प्राप्त होती है उसे हम natural sand की कैटेगरी में रखते हैं। जैसे दोस्तों, सबसे पहले हम दो तरह की natural sand के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर हम पढ़ेंगे तीसरी के बारे में। पहला डेजर्ट sand और दूसरा है सी sand. इसके बाद हम पढ़ेंगे तीसरी sand के बारे में <coughs> जो कि होगी riversand. तो दोस्तों, यदि हम डेजर्ट sand और सी sand की बात करें तो आज के समय इनका उपयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि इनमें भारी मात्रा में सॉल्ट और सिल्ट की मात्रा मौजूद होती है, जो कि हमारे स्टील बार्स में कोरोजन का कारण बन सकती है। बाकी इनमें कोई दिक्कत नहीं है। इनफैक्ट हमारे पूर्वज इन sand को Construction में उपयोग भी करते थे और वह बहुत लंबे समय तक बिल्डिंग को पकड़ के रखती भी थी। जैसे रोमन कंक्रीट, जिस पर हमारा एक वीडियो भी है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस रोमन कंक्रीट में सी sand का ही उपयोग किया जाता था, क्योंकि उस जमाने में स्टील बार्स नहीं चलते थे। यहाँ तक कि दोस्तों, आप रोमन कंक्रीट की मजबूती का इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि आज तक भी हजारों साल बाद भी उनके द्वारा बनाए गए स्ट्रक्चर्स हमारे बीच टिके हुए हैं। दोस्तों, रोम तो बहुत दूर हो गया, मैंने दक्षिण भारत में भी अपने आंखों से लोगों को ट्रेडिशनल तरीके से सी sand से ईंटें बनाते हुए देखा है। हालांकि कई विधियां ऐसी हैं जो विश्व में और भारत में विलुप्त हो चुकी है, लेकिन कई विधियां आपको आज भी दक्षिण भारत में जीवित मिलेगी। यदि कोई दक्षिण भारत से यह वीडियो देख रहा हो तो कृपया मुझे बताएं कि आप लोग कैसे सी sand को Construction में काम में लेकर इसकी ईंटें बनाते हैं। आप अपनी विधि मेरे ऑफिशियल ईमेल पर भी शेयर कर सकते हैं, जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, मैं इस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो दोस्तों, ये तो हो गई दो तरह की natural sand जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती है। अब चलते हैं हमारी तीसरे तरह की natural sand पर, जो कि है riversand. जी हाँ दोस्तों, riversand यह भी हमें प्रकृति से ही प्राप्त होती है, इसलिए हम इसे भी natural sand बोलते हैं। दोस्तों, वैसे तो riversand अपने आप में बहुत ज्यादा वास्ट टॉपिक है, क्योंकि इसमें भी ढेरों तरह के टाइप्स होते हैं, क्योंकि natural riversand को जोन वाइज चार जोन में बांटा गया है और टाइप वाइज इसके बहुत सारे टाइप्स हैं। पर आप लोग यह जान लीजिए कि यह मेनली रिवर के बहाव क्षेत्र को खोदने से प्राप्त होती है। इसकी किसी वेराइटी में सिल्ट कंटेंट आपको ज्यादा मिलेगा तो किसी में कम। ऐसे ही प्राइस और क्वालिटी में भी डिफरेंस आ जाता है। ऐसे ही किसी रिवर में आपको फाइन पार्टिकल्स मिलेंगे तो किसी रिवर में आपको मोटे पार्टिकल्स मिलेंगे। तो दोस्तों पार्टिकल्स की साइज के हिसाब से भी हम riversand को क्लासीफाई करते हैं। मित्रों यह sand नदी के आसपास उसके बहाव क्षेत्र से खनन करके प्राप्त की जाती है, इसलिए इसका नाम riversand है। चूंकि यह बहते हुए साफ पानी की sand होती है, इसलिए यह प्लास्टर वर्क के लिए अति उत्तम मानी जाती है, क्योंकि इसके प्लास्टर की फिनिश बहुत गजब की निकल कर आती है। क्योंकि दोस्तों इसके पार्टिकल्स गोल और स्मूथ होते हैं, इसलिए प्लास्टर के बाद छूने में यह बड़े प्यारे लगते हैं। दोस्तों इसके पार्टिकल्स इसलिए गोल होते हैं क्योंकि जब हमारी रिवर बहती है तो उसके साथ-साथ ये पार्टिकल्स भी बहते हैं और बह बह कर गुड़क गुड़क कर यह गोल हो जाते हैं। इसलिए आप जब भी natural riversand को हाथ में लेंगे तो उनके कणों को यदि आप महसूस करेंगे तो वह गोल और स्मूथ होते हैं। इसलिए कई बार बच्चे natural riversand में खेलना पसंद करते हैं, क्योंकि दोस्तों यदि पार्टिकल्स नुकीले होंगे तो बच्चे कतई अपनी स्किन पर उसका घर्षण बर्दाश्त नहीं करेंगे। ओके Friends, अब दोस्तों हमारा चौथा natural sand का टाइप आता है हमारा pit sand, जिसे हम देसी भाषा में बदरपुर के नाम से भी जानते हैं। जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि यह गड्ढों में से खोदकर निकाली जाती है, इसीलिए इसे pit sand या गड्ढे की रेत कहा जाता है। इनका रंग जनरली लाल और नारंगी होता है। दोस्तों इसे हम coarse sand के अंदर भी क्लासीफाई करते हैं। दोस्तों यह आपको थोड़ी सी रफ साइड मिलेगी और इसमें बिल्कुल कोई भी सॉल्ट नहीं होता है, इसलिए यह कंक्रीट में उपयोग करने के लिए उत्तम होती है। अब दोस्तों हमारा लास्ट टाइप आता है m sand, जिसे हम manufactured sand, मशीन sand और आर्टिफिशियल sand के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यह मशीन द्वारा बनाई जाती है। दोस्तों इसमें होता यह है कि मशीन में पत्थर को डालकर उसे ग्राइंड किया जाता है, जिससे बड़ी-बड़ी पत्थर की चट्टानें मशीन द्वारा तोड़कर छोटे-छोटे कणों में बदल दी जाती है। फिर इस चूरे को मशीन में ही छानकर वॉश किया जाता है ताकि फाइन डस्ट निकल जाए। बेसिकली जब आप क्रशिंग प्लांट पर m sand परचेज करने जाओगे तो वहां आपको दो तरह की m sand देखने को मिलेगी, एक तो धुली हुई और एक बिना धुली हुई। तो जो बिना धुली हुई m sand होती है उसमें फाइन डस्ट भी इंक्लूड होती है और उसे जनरली हम कंक्रीट में यूज लेते हैं। वहीं जो धुली हुई sand होती है उसे अलग-अलग मोटाई की छलनी से छान कर अलग-अलग तरह की m sand में पार्टिकल साइज के अनुसार डिवाइड कर दिया जाता है। इसलिए आप जब भी m sand लेने जाएंगे तब आपको हो सकता है अलग-अलग साइज में m sand दिखे। वैसे तो दोस्तों m sand पर डिटेल वीडियो आने ही वाली है, क्योंकि यह टॉपिक अपने आप में बहुत बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि जो मोटी धुली हुई m sand होती है वह कंक्रीट के लिए सबसे बेस्ट होती है। इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ गजब की होती है जिसका कोई मुकाबला नहीं है। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि m sand की मजबूती इस बात पर भी निर्भर करती है कि वह किस तरह के पत्थर को पीसकर बनाई गई है। कई बार लोग पैसे बचाने के लिए सस्ते और कमजोर पत्थर से भी m sand बना देते हैं, तो इस प्रकार की चीटिंग से हमेशा सावधान रहें। बाकी m sand पर मेरी डिटेल्ड वीडियो जरूर देखिएगा। अभी इस वीडियो में मैंने वीडियो को शॉर्ट रखने के लिए सिर्फ आपको मोटा-मोटा बताया है, बाकी सबको हम तसल्ली से कवर करेंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलेंगे आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।